Hello students and welcome to E-Waze Academy channel तो जैसे आप सभी को पता है कि आज है World Water Day 22nd March को हर साल World Water Day celebrate किया जाता है और यह since 1993 से ही start हुआ है celebrate करना और every year इसको celebrate किया जाता है तो आज मैं आपके साथ share करूँगी कि इसकी theme क्या है क्योंकि हर साल कोई भी अगर day celebrate किया जाता है अर्थ दे हो गया तो हरेकिन आपने एक theme होते है जिस theme पे work करना होता है जिसे की लोगों को अवेर करते हैं कि उस theme के according उस public को जो common लोग है उनको aware किया जाता है तो जो 2024 की जो theme है 22nd March 2024 World Water Day की theme है Water for Peace इसका मतलब क्या है कि आपको जो है water को conserve करने के लिए आपको trans boundary कान करना पड़ेगा means ऐसा नहीं कि हमें इंडिया का water conserve करना है हमें trans boundary means दूसरी country के साथ collaborate करके cooperate करके water को conserve करना पड़ेगा तो आज इस साल की जो theme है that is a water for peace आपकी exam point of view से बहुत important है क्योंकि theme से question हमेशा पुछे आते exam में तो इसको आप note down कर लीजिए और आप मुझे comment section में बताइए कि कौन इस theme को release करता है किसकी duty है कौन सी agency हो जो हर साल यह themes देता है क्योंकि हर साल themes change होती है तो इस चीज़े आप comment section में share कीजिएगा thank you so much